Hi guys, welcome back to another video of Economics on your tips. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Economics ऑन योर टिप्स पे। आज हम बात करने वाले हैं भाई देश के सबसे बड़े बैंक के बारे में। आज हम बात करने वाले हैं Central bank के बारे में, और भारत का Central bank आप सभी जानते हैं कौन सा है, Reserve Bank of India. सो भाई और बहनों, आज की इस कक्षा में हम बात करने वाले हैं Reserve Bank of India के कुछ बेसिक नेसेसरी functions के बारे में। एक वीडियो और आएगी आरबीआई के functions के बारे में, जिसके अंदर हम थोड़ा सा डीप में चलेंगे और कुछ और functions देखेंगे। आज की वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है, आपको कुछ नंबर जरूर दिला के जाएगी, तो सीट की पेटी बांध लो और हो जाओ मेरे साथ तैयार। तो let's get started with our Reserve Bank of India. So भाई और बहनों, जैसे कि आप देख रहे हैं Reserve Bank of India के साथ आता है रुपीस का सिंबल। रुपीस का सिंबल आप सबको पता है, ये रुपीस का सिंबल जो तो, जो हमको इतना आसान लगता है ना दिखने में, अरे ये रुपीस ऐसा होता है, ये रुपीस का सिंबल का सिलेक्शन करने में बहुत समय लग गया था। बहुत सारे लोगों का, हजारों लाखों लोगों का रुपीस का लोगो आया था। और इससे पहले जो शॉर्टलिस्ट हुआ था ना, उसमें जो ये बना हुआ ना, ये बीच में डंडा, ये डंडा नहीं था, ये ऊपर जो ये डंडे के बीच में जो आ रहा है ना, ये नहीं था, बस ऐसा भी रुपीस का लोगो शॉर्टलिस्ट हुआ था और फाइनलाइज ये रुपीस का लोगो आया था। तो Central bank कौन सा होता है? Central bank हर फाइनेंशियली डेवलप्ड कंट्री का खुद का एक अपना Central bank होता है, और हम भारतवासी जो हैं वो फाइनेंशियली डेवलप्ड है, कैसे हो नहीं हो पर फाइनेंशियली हम जरूर डेवलप्ड कहलाए जाते हैं। तो it refers to an apex यानी सुप्रीम बॉडी, आप सभी को दिख रहा होगा। Central bank जो है वो क्या है, एक एपेक्स ऑर्गेनाइजेशन है। अब बोलोगे सर एपेक्स का मतलब, एपेक्स का मतलब सुप्रीम होता है, प्राइम होता है, बेस्ट होता है, सबसे ऊपर पिताजी कहते हैं इसको बैंकों का। क्या कहते हैं बेटा इसको? बैंकों का पिताजी कहते हैं। तो तुम्हारा जो Central bank है वो सारे बैंकों का पिताजी है, तुम्हारे स्कूल का प्रिंसिपल है। अब स्कूल का प्रिंसिपल इसको इस प्रकार से समझेंगे, पूरी की पूरी एक पाइपलाइन बना देते हैं हम। प्रिंसिपल जो है वो हो गया तुम्हारा एपेक्स बैंक यानी कि आरबीआई, जो टीचर्स हैं वो हो गए तुम्हारे commercial bank, एसबीआई, पीएनबी और ये सारे, और तुम, तुम तो तुम ही रहोगे जिंदगी में, सब डेवलप हो गए, तुम अभी बच्चे ही रहेंगे, यानी कि हम हो गए हमारे कस्टमर। तो इस प्रकार से पूरी की पूरी आपकी जो पाइपलाइन है ये वर्क ऑन करती है। तो आरबीआई जो है it is an apex body which controls, regulate and direct the entire monetary system. ध्यान समझना, तीन काम बोले यहां पर, कंट्रोल करना हाथ में रखती है, रेगुलेट चलाती है और डायरेक्ट करती है कि हमारा बैंकिंग सिस्टम किस प्रकार से आगे बढ़ेगा। ये तीनों काम है, ये तीनों के तीनों काम हमारे आरबीआई करती है। अब मेरी बात को ध्यान से समझना, आरबीआई किसी भी प्रकार से आपके ऑपरेशन में छेड़छाड़ नहीं करेगी, बस ये आपको डायरेक्शन प्रोवाइड कराएगी कि आप इस प्रकार से अपने ऑपरेशन को हैंडल आउट करो। ठीक है, पहले के समय में यानी उन्नीस सौ इक्यानवे 1991 से पहले की जो पॉलिसीज थी उसमें आरबीआई पूरी तरीके से कंट्रोल कर रही थी, पर अब आरबीआई को एक फैसिलिटेटर की तरह काम में लान दिया। पहले रेगुलेटर की तरह काम करती थी, अब सिर्फ फैसिलिटेटर की तरह काम कर रही है, यानी सिर्फ फैसिलिटेट करती है, काम करने में मदद करती है। ऐसा आपको लोगों दिख गया होगा, यहां पर बैठा एक शेर, ठीक है। तो आरबीआई क्या है? भारत का शेर है जिसपे सब सबको होना चाहिए गर्व, ठीक है। सो आरबीआई जो है, यहां से ध्यान से समझना, हमारा जो आरबीआई है उसका गठन हुआ था 1 अप्रैल 1935 में, वन फर्स्ट अप्रैल 1935 से आरबीआई Central bank की पदवती उसको मिल चुकी थी। उससे पहले जो एक्ट लगता है वो है 1934 का आरबीआई का एक्ट जो है आपके लगता है, जिसके अंदर दोबारा जो आता है ना M one, M two, M three, M four वगैरह, वो सारी की सारी चीजें उसी एक्ट के तहत डिस्क्राइब की जाती हैं, ठीक है। तो यहां पर जो आपका सॉरी शेड्यूल बैंक वाला कॉन्सेप्ट, हाँ, यहां पर फर्स्ट अप्रैल 1935 से आरबीआई को तुम्हारे Central bank के अंदर कैटेगराइज कर दिया गया था, ठीक है ना। उससे पहले आरबीआई था पर वो Central bank, भारत का Central bank नहीं था, उसको फिर कन्वर्ट कर दिया गया Central bank में फर्स्ट अप्रैल 1935 को। इसके गवर्नर, प्रेजेंट गवर्नर कौन है आप सभी जानते हैं, शक्तिकांत दास। आजकल यही चल रहा है टैलेंट में, ठीक है, और बदलते रहते हैं तो आपको गूगल पे चेक कर लेना पड़ेगा, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, आरबीआई क्या काम करता है। सबसे पहला काम आपको यहां दिख रहा है, देखो, तो आरबीआई का जो पहला काम है वो था हमारा रुपीस छापना, नोट छापना। तो पहला जो काम है आरबीआई का, that is the currency printing. आप सभी लैंग्वेज देखो, लैंग्वेज आपको बड़ी पसंद आएगी, हमारी बुक्स के ही कुछ ग्लिम्सेस लिए हुए हैं, हमारे छोटा पैकेट बड़ा धमाका के, ठीक है। तो सबसे पहला काम जो है वो आरबीआई का वो है करेंसी अथॉरिटी, यानी कि आरबीआई का सबसे प्रथम कार्य होता है नोट छापना। क्या काम होता है? नोट छापना। अब जो आपकी आरबीआई वो ऐसी अपनी इच्छा से नोट नहीं छाप सकती है, आरबीआई को डायरेक्शन मिलेगा गवर्नमेंट के थ्रू, बदले में गवर्नमेंट से उसको गोल्ड मिलेगा और उसके बदले में वो नोट छाप के आपके मनी के मतलब मार्केट के अंदर छोड़ देगी। तो central bank is the sole authority for issuing currency in the country, sole right for issuing paper currency, इसको लिखेंगे। आरबीआई के पास इकलौता अधिकार है पेपर नोट छापने का। पेपर नोट का मतलब कॉइन्स नहीं छापती आरबीआई और वन रुपीस का नोट नहीं छापती आरबीआई, ये तुम्हारे मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस पे जाके छपता है, except one rupees note and coins which are issued by the ministry of finance. बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, इन चीजों को लिखते चलना। देखो बारहवीं कक्षा के अंदर अब आप सब सभी समझ चुके, रटने से काम नहीं चलेगा, जनरल नॉलेज सामान्य ज्ञान की बहुत ज्यादा आवश्यकता आप सभी को पड़ेगी। तो वो सामान्य ज्ञान आप सभी को यहां से मिलेगा। पीछे आए जरा एक बार, पीछे वाली स्लाइड पर दिखाएं एक सेकंड को, हाँ यहां देखो, तो यहां पर वो सामान्य ज्ञान आप सभी को यहां मिलेगा। सबसे पहला ज्ञान क्या बोला मैंने कि आरबीआई जो है वो नोट छापती है और साथ साथ में आपका एक रुपए के नोट और जो सिक्के हैं वो आपके मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस में जाकर छपते हैं, पहला काम। दूसरा जो आरबीआई काम होता है वो बड़ा इंटरेस्टिंग काम है, बैंकर्स टू द गवर्नमेंट. अब जैसे हमारे लिए बैंक है, हम बैंक में जाके क्या कर सकते हैं? हम बैंक में जाके रुपीस जमा करा सकते हैं, अपने पैसे जमा करा सकते हैं, बदले में हमको ब्याज मिलेगा, हम चाहें तो लोन ले सकते हैं। उसी प्रकार से सरकार का जो बैंक है, सरकार एसबीआई में जाके काम नहीं करेगी, सरकार पीएनबी में जाके काम नहीं करेगी, सरकार Bank of India में जाके काम नहीं करेगी। ये काम जो हम करते हैं बैंकों के साथ, वो सेम काम सरकार करती है तुम्हारे आरबीआई के साथ। RBI act as a banker of the central government and all state government including जम्मू एंड कश्मीर। पहले जम्मू कश्मीर नहीं था, अब जम्मू कश्मीर भी यहाँ पर इंडल्ज होता जा रहा है। तो यहाँ पर हम बात करेंगे कि आरबीआई जो है वो banker for the central government और ऑल स्टेट गवर्नमेंट है, जितनी भी सरकार है उनका जो बैंक है वो तुम्हारा आरबीआई, जो सरकार का खजाना है वो आरबीआई के में बैंक में रखा जाता है। As a banker it does all the function of a bank, bank की तरह वो सारे के सारे काम करता है। अब मेरी बात को यहाँ समझना, आप लोग जब भी ध्यान से सुनेंगे, अगर आप लोगों ने ढंग से समझा होगा तो एक चीज आप लोगों के दिमाग में आई होगी, अगर थोड़ा सा दिमाग चलता है तो। तो वो चीज़ ये थी कि जो आपका पीएम केयर फंड बना था, पीएम केयर फंड में जितने भी अकाउंट नंबर थे वो सारे के सारे एसबीआई के थे, सारे के सारे एसबीआई के थे। किसी के दिमाग में आया कि क्यों भाई एसबीआई के थे? अगर बैंक जो है वो हमारा आरबीआई सबसे सुप्रीम है, Central bank के जो बैंक है वो तुम्हारे आरबीआई के पास है, यानी कि Central bank के सारे के सारे खाते क्या है आरबीआई के पास रहते हैं, तो फिर एसबीआई में क्यों दिया गया आपका पीएम केयर फंड एसबीआई का क्यों है? तो पीएम केयर फंड एसबीआई का इसलिए होता है क्योंकि एसबीआई जो है वो एज अ रिप्रेजेंटेटिव काम करती है उन सारी जगह जहां पर आरबीआई अवेलेबल नहीं होती है। ठीक है, तो जब भी पब्लिक के साथ इंटरेक्ट करना होता है तो हम रिप्रेजेंटेटिव का इस्तेमाल करते हैं और एसबीआई के थ्रू ये सारे के सारे ट्रांजेक्शन किए जाते हैं। समझ गए? दो फंक्शन हो गए, करेंसी अथॉरिटी और बैंकर। अब समझो एक चीज, पीछे लाओ जरा, पीछे लेके आओ एक बार, हाँ जी पीछे लाओ एक बार और। करेंसी अथॉरिटी में एक चीज आप सभी समझना, करेंसी अथॉरिटी में आपको एक चीज समझनी बहुत आवश्यक है। मैं एक छोटा सा सवाल आप सभी से पूछता हूं कि भाई मेरे ये बता कि अगर करेंसी छापने का काम मैंने सबको दे दिया तो क्या हो जाएगा? अगर मैंने करेंसी छापने का काम सबको दे दिया तो क्या हो जाएगा? यानी कि अगर हम बात करें करेंसी अथॉरिटी किसी एक आदमी के पास है तो इसके क्या क्या एडवांटेजेस हो सकते हैं। बहुत सारे एडवांटेजेस देखो, जान समझना। अगर मैंने हर घर में है नोट छपता, इतने हिसाब कहां से लाऊं? बड़ा है, हर घर में अगर नोट छप जाएगा तो आप हिसाब नहीं ला पाओगे। यानी कि अगर करेंसी अथॉरिटी किसी एक बंदे के पास है, सबसे पहला फायदा क्या होगा, आपका मनी सर्कुलेशन के ऊपर पूरा का पूरा कंट्रोल होगा। आप पूरी तरीके से ध्यान रख सकते हैं, पता लगा सकते हैं कि पैसा कहां जा रहा है, कितना जा रहा है, कितना मार्केट में है, कितना मार्केट में नहीं है। एक जैसा नोट छपेगा, पता चला मेरी बस मेरी इच्छा कर गई, मैं तो नोट के ऊपर मूछें बना दूंगा दो छापने में। दिस इज नॉट इम्पॉसिबल ना, क्योंकि हमारे देश की अगर करेंसी है तो वो कैसी होगी, बिल्कुल एक जैसी होगी। तो यूनिफॉर्मिटी आती है, लोगों को एक्सेप्टेंस मिले कि लोग समझें कि हाँ भैया जो नोट हैं वो एक जैसे चल रहे हैं। तो ये चीजें कैसे होती हैं आपकी, तभी होंगी जब नोट छापने का काम किसी एक आदमी के पास होगा। आगे बढ़े तो आगे हम देखते हैं आगे क्या है। आगे कई सारे फंक्शंस और हैं आपके आरबीआई के, जिसमें अगला फंक्शन आता है आपका bankers bank and supervisor. RBI जो है वो बैंकर्स बैंक है। बैंकर्स बैंक का मतलब बैंकों के लिए बैंक जैसा काम करता है। जैसा अभी मैंने बात करी कि गवर्नमेंट का बैंक कौन सा है, आरबीआई। तो बाकी जितने भी तुम्हारे पीएनबी हो गया और ये हो गए, इन सब का बैंक कौन सा है, इन सब का बैंक भी है आरबीआई। आप बैंकों में पैसा जमा कराते हैं, बोलो हाँ बिल्कुल कराते हैं। बैंक वो पैसा कहां जमा कराते हैं? बैंक अपने पैसे का एक छोटा सा हिस्सा आरबीआई में ले जाके जमा कराते हैं। तो बैंकर्स का बैंक है ये।
बैंकों का भी बैंक है ये, और साथ साथ में क्या है, सुपरवाइजर है। सुपरवाइजर का काम क्या होता है? सुपर मतलब ऊपर, वाइजर मतलब देखना। क्या बोला? सुपर मतलब ऊपर, वाइजर मतलब देखना। ऊपर से देखने का काम करता है कि सारे के सारे बैंक प्रॉपरली काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, किसी प्रकार की कोई दिक्कत कोई परेशानी हो तो आरबीआई इनकी देखरेख करता है। अगर हम चौथे पॉइंट के बारे में बात करें, चौथा पॉइंट बड़ा इंटरेस्टिंग है, थोड़ा साइड हो जाओ, देखो इधर custodian, come on guys, custodian of cash reserve. Custodian का मतलब क्या होता है? रखना। मैंने आपको एक छोटी सी चीज उस समय समझाई थी कि मान के चलो आपके पास है हजार रुपए, ठीक है, हजार रुपए में से आठ सौ रुपए आपने क्या कर दिए, आपने बैंक में जमा करा दिया हजार रुपए। बैंक उस हजार में से आठ सौ रुपए पे लोन पे चढ़ा देगा, बाकी दो सौ रुपए अपने पास रख लेगा, जिसको हम क्या बोलते हैं बेटा जल्दी बोल, L R R, legal reserve requirement. उस एल आर आर के दो हिस्से कर दिए जाते हैं, एक होता है SLR, एक होता है CRR. एक अमाउंट जो है वो बैंक अपने पास रखती है, दूसरा अमाउंट बैंक क्या करती है, कम ऑन गाइस, दूसरा अमाउंट क्या करती है बैंक, ये रहा दूसरा अमाउंट। दूसरा अमाउंट बैंक ले जाकर सीधे कहां पटक देती है, आरबीआई में पटक देती है, जिसको हम कहते हैं CRR, कैश रिजर्व रेशियो। वो जो अमाउंट होता है ना उसके दो हिस्से होते हैं एलआरआर के, एक होता है SLR, एक होता है CRR. तो जो CRR का जो पैसा है वो CRR का पैसा कहां चला जाता है, वो तुम्हारे यहां पर डिपॉजिट करा दिया जाएगा, यानी कि वो पैसा कहां पर, आरबीआई की जेब में पहुंच गया। अब वो पैसा पहुंचना बहुत जरूरी है। आप बोलोगे सर बैंक आरबीआई को क्यों पैसा देते हैं, आप बैंकों को क्यों पैसा देते हो? ताकि जरूरत के समय आप वहां से लोन ले सको, ताकि जब भी आपको जरूरत पड़े आप ब्याज खा सको, ताकि जब भी आपको जरूरत पड़े आप वहां से पैसा निकाल सको। सेम प्रोसीजर आपका बैंक भी आरबीआई के साथ करता है। बैंक आरबीआई को पैसा क्यों देता है? वो इसलिए देता है कि वो जब चाहे वहां से एक तो ब्याज आता रहता है आरबीआई से, जैसे हम बैंक से ब्याज लेते हैं चार परसेंट सेविंग अकाउंट पे, उसी प्रकार से जो बैंक होते हैं वो आरबीआई से ब्याज खाते रहते हैं बैठे बैठे, बढ़िया अच्छे। जब भी आवश्यकता पड़ती है वो पैसा वहां से लोन के फॉर्मेट में उठा लेते हैं, ठीक है। जब भी आवश्यकता पड़ती है वो काम करवा लेते हैं अपना, ठीक है। रिजर्व रेशो, कैश सी क्या कहते हैं अपना repo rate and reverse repo rate, वो इसी का पार्ट है, वो अपन आगे की वीडियो में देखेंगे, ठीक है। समझ में आ गया कस्टोडियन ऑफ कैश रिजर्व का मतलब। अगर अपन आगे बात करें तो देखो बड़ा इंटरेस्टिंग है। अब पैसा इसके पास है, क्या समझना मेरी बात को, पैसा किसके पास है? पैसा इसके पास है, पैसा तुम्हारे आरबीआई के पास है, तो पैसा उसने रख रखा है। अब पैसा रख क्यों रखा है? ताकि खुदा ना खास्ता तेरा मेरा वास्ता टूटा, कोई आवश्यकता पड़ जाती है तो उस आवश्यकता की पूर्ति यहां से हो जाएगी। Lender of last resort, lender देने वाला, लास्ट रिजॉर्ट, कुछ नहीं बचा, डूबते को तिनका का सहारा, बैंकों को आरबीआई का सहारा। किसका सहारा? बैंकों को आरबीआई का सहारा। तो बैंक अगर डूबेगी, बैंक को कहीं से पैसा नहीं मिल रहा, तो अंतिम ऑप्शन उसके पास क्या अवेलेबल है? ये रहा। अंतिम ऑप्शन क्या अवेलेबल है? ये रहा। मेरी बात को समझना, अंतिम ऑप्शन सिर्फ इसलिए अवेलेबल है क्योंकि ये वहां पर अवेलेबल है।
बैंकों ने अपना पैसा जमा कर रखा है आरबीआई में, तो जब भी बैंकों को नुकसान होगा, पैसे की आवश्यकता पड़ेगी तो वो आरबीआई के पास जाएंगे, वो उसको पैसा देगी। इसकी लैंग्वेज बड़ी आसान है, एक बार लैंग्वेज लिखो सारे, लैंग्वेज लिख लो भाई। पुस्तक में से ही कुछ ग्लिम्सेस दिए हुए हैं हमारे, हमारे जो छोटा पैकेट बड़ा धमाका है उसमें से ही कुछ ग्लिम्सेस हैं, तो आपको बड़ा पसंद आएगा क्योंकि हजारों लोगों ने उसको ऑलरेडी पसंद कर लिया है, हजारों लाखों लोगों ने। ये रहा हमारा छोटा पैकेट बड़ा धमाका, इसी कुछ ग्लिम्सेस हैं मैक्रो का एंड इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट का। अमेजॉन के बेस्ट सेलर हैं, तो आप सभी समझ सकते हैं कि किस प्रकार से इसकी सिंप्लीफाइड लैंग्वेज हमने यहाँ पर दी है। पूरी नहीं है, कुछ ग्लिम्सेस हैं कि किस प्रकार से आपकी लैंग्वेज यहाँ पर चल रही है। समझ में आ गया? आगे बढ़े, आगे देखो ये किसका सिक्का, सिक्के की बात आती है सिक्का गिरता है, देखो वापस सिक्का गिराएं, देखना सिक्के की बात आए और सिक्का ना गिरे तो क्या बात है। ठीक है, अगले जो दो फंक्शन है उसके बारे में अपन ध्यान से देखेंगे। एक फंक्शन बड़ा इंटरेस्टिंग है, घर साफ करना। कम ऑन गाइस, क्या घर साफ करना, एक और बोलो क्या करना, घर साफ करना, clearing house. Clearing house, clearing house का फंक्शन है जब भी कोई बैंक फंस जाता है, आप लोगों ने देखा होगा, आप लोगों के घर के आसपास पुराने जमाने में पता है बैंक बहुत खुलते थे और खुलते ऐसे थे, खुलने से पहले बंद हो जाते थे। तो हमारे आसपास में भी एक बैंक था जो कि खुल गया था, सब लोगों ने उसमें पैसे जमा करा दिए, किसी ने एफडी करा दी, किसी ने कुछ करा दिया। अब वो बैंक डूब गया, दिवालिया निकल गया, खत्म हो गया। अब जिन लोगों का उस बैंक में पैसा है वो पैसा तो वापस आना पड़ेगा। अब ऐसा तो नहीं भाई बैंक सरकारी बैंक था, डूब गया डूब गया, पैसा वापस नहीं आएगा। ठीक है, तो अब क्या होता है, जब भी ऐसी कंडीशन आती है तो आरबीआई ये ध्यान रखता है कि बैंक के सारे अकाउंट वो हैंडल आउट करेगा। सो क्लियरिंग हाउस फंक्शन का मतलब होता है सेटलिंग अकाउंट्स। सेटलिंग अकाउंट्स का मतलब है कि अगर किसी कंडीशन के अंदर आपका बैंक पैसा नहीं चुका पाता, उसके अकाउंट अनड्यू रह जाते हैं, तो उस अनड्यू वाली कंडीशन में आपका आरबीआई जो है वो क्लियरिंग हाउस फंक्शन की तरह काम करता है और सारे बैंकों उस बैंक के नुकसान को चुका देता है। ठीक है, the function of settling accounts is known as clearing house function और central bank. The central bank also supervise, regulate and control the commercial bank. समझ में आ गया? क्लियर है? बड़ा इंटरेस्टिंग है, काफी समझदार है ये जो आज की वीडियो है, काफी समझदार बड़ी है, यानी कि आपको पढ़ के ऐसा लगेगा ओ हो हम कितने बड़े हो गए। ठीक है, मतलब ऐसा लगेगा ओए होए बड़ी बड़ी बातें होंगी, पर ये सारी चीजें वही हैं, आपको इनको समझना है तो इसी प्रकार से समझना पड़ेगा। जब तक आप ये प्रकार नहीं बदलोगे तब तक आपका आचार नहीं बदलेगा, जब तक आचार नहीं बदलेगा तब तक विचार नहीं बदलेंगे। ठीक है, तो प्रकार बदलो ताकि आचार बदले और आचार से विचार बदले। आ जाओ अगला, custodian of foreign exchange reserve. पहले तो देखो मैंने क्या बोला था, अकाउंट्स की वीडियो मैंने आप लोगों ने देखी होगी हमारी पिछली वाली, तो मैंने क्या बोला था, हर लाइन में, हर सेंटेंस में, हर पैराग्राफ में, हर पेज में दिक्कत कहां आती है, एक वर्ड से। जिस वर्ड को सुनते ही दिल में क्या हो जाए, डबल टाइम दो स्पीड से धक धक, उसमें दिक्कत आती है। तो custodian of foreign exchange reserve, धक धक हुई, छोटी सी धक धक हुई, धक धक क्या हुई, कस्टोडियन। कस्टोडियन का मतलब क्या है, कस्टोडियन का मतलब क्या है, कस्टोडियन का मतलब है आपका रखना, कस्टोडियन का मतलब है आपका रखना। रखना क्या, फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व रखना, इसको हम कहते हैं custodian of foreign exchange reserve. इसकी लैंग्वेज देखो जरा, देखिए सारे फटाफट से।
समझ में आ गया? Custodian of foreign exchange reserve. Custodian of foreign exchange reserve का मतलब आरबीआई क्या करती है? पैसे को रखती है। कौन से पैसे को? फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व को आरबीआई रखती है, ठीक है। फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व का मतलब डॉलर हो गया, पाउंड हो गया, ये सारी चीजें हो गई। तो ये सारी चीजें आरबीआई के पास रखी रहती हैं। RBI keep the reserve of all these things. RBI के पास तुम्हारे डॉलर भी होंगे, पाउंड भी होंगे, ये सारी की सारी चीजें होती हैं। क्यों रखी रहती है? जवाब आता है सर क्यों रखी रहती है? तो क्यों रखी रहने का एक सिंपल सा जुगाड़ है, वो इसलिए रखी रहती हैं ताकि जब भी हमारी करेंसी की वैल्यू में फ्लक्चुएशन आएगा तब तक हम यानी कि आरबीआई उस करेंसी की वैल्यू के फ्लक्चुएशन को सुधार लेगा। मार्केट में डॉलर की रेट बढ़ रही है, क्या हो रहा है मार्केट में? रुपी बहुत है, पैसा खींच लिया, डॉलर छोड़ दिए मार्केट में, सुधर गया काम। फॉरेन एक्सचेंज चैप्टर पढ़ेंगे ना तब इस चीज को आगे डिटेल में देख लेंगे, ठीक है। लास्ट जो फंक्शन होता है आरबीआई का वो देखेंगे। लास्ट फंक्शन होता है control of money supply and credit, जो कि आज की वीडियो में हम नहीं पढ़ने वाले हैं, जो कि आज की वीडियो में हम नहीं पढ़ने वाले क्योंकि इसके अंदर काफी सारे डिफरेंशिएट करके बहुत सारी चीजें बोली गई हैं जो आपके कोर्स में आधी हैं आधी नहीं है, बट आने वाले समय मतलब दो चैप्टर बाद वो सारी की सारी चीजें हैं, तो हम इसको अभी से पूरा पूरा पढ़ते चलेंगे ताकि किसी प्रकार की कोई दिक्कत कोई परेशानी आप सभी को ना हो, ठीक है। सो भाइयों और बहनों, ये थी हमारी आज की वीडियो जिसके अंदर हम सभी ने देखा कि आरबीआई किस प्रकार से काम कर रही है और उसके क्या-क्या फंक्शन है। अगर आपको वीडियो समझ में आई हो, लैंग्वेज पसंद आई हो, तो अभी जाके अमेजोन पे जाएं और इन दोनों पुस्तक को जाके परचेज कर ले। ये हमारी इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट और ये है हमारे macro economics, हमारे दो छोटा पैकेट बड़ा धमाका इस सेशन के, जिसके अंदर हमने पूरा का पूरा कोर्स आपका कंप्लीट डिटेल वर्जन के अंदर समझा रखा है, पढ़ा रखा है, बता रखा है। और ये बुक हजारों लोगों को ऑलरेडी पसंद आ चुकी है, इसलिए वो अमेजॉन की बेस्ट सेलर बन चुकी है। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फटाफट जाके परचेस कर लो। आपसे मिलेंगे अगली वीडियो के साथ। Till then guys, keep on watching, good night, bye bye, नमस्कार।